Hello guys, Mahavir Jangid here और ये हमारा Geography का थर्ड लेक्चर जो कि Movements of the Earth के ऊपर है। और इसमें हम जानेंगे कि Earth जो है कैसे रोटेट करती है, कैसे रिवॉल्व करती है। तो उसके दो Movement होते हैं, रोटेशन एंड रिवोल्यूशन, उसके बारे में जानेंगे। और ये रोटेशन और रिवोल्यूशन के कारण से जो Earth जो है इसके सरफेस पे और इसके जो है ऊपर रहने वाले ह्यूमंस है, एनिमल्स है, इनके जीवन में क्या परिवर्तन होता है वो भी हम जानने की कोशिश करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो कि ये Movement लिखा है, ये Movement Earth के Movement के बारे में बात हो रही है। और इसके दो Movement होते हैं, एक होता है रिवोल्यूशन, एक होता है रोटेशन। यहाँ पर देखिए गाइज, ये जो इमेज है, इमेज में आप देख सकते हो कि सन के चारों ओर ये जो एक ऑर्बिट में Earth घूम रही है, इसको बोलते हैं रिवॉल्यूशन, जो कि हिंदी में होगा परिभ्रमण। और जब जो Earth यानी कि जो पृथ्वी जो अपनी एक्सिस पे ही घूम रही होती है तो उसको बोलते हैं रोटेशन। यहाँ पर देखिए इसके डेफिनेशन लिख रखे हैं, revolution. Revolution is a movement of the earth around the sun, यानी सन के चारों ओर जो घूम रही होती है Earth उसको बोलते हैं रिवोल्यूशन। और इसमें कितना समय लगता है, तो it takes around 365 days 5 hours and 49 minutes. Guys, यहाँ पर आपका डाउट होगा कि ये जो 5 आवर्स एंड 49 मिनट्स जो एक्स्ट्रा लग रहे हैं और ये हर बार जो हर ईयर जो आगे बढ़ते रहते हैं उसका क्या होता है। तो यहाँ पे ध्यान रखिए, ये जो अराउंड इसको 6 आवर्स अगर हम काउंट कर लें तो 6 आवर्स 6 आवर्स 6 आवर्स प्लस 6 आवर्स, ये चारों मिला के 24 आवर्स होते हैं। यानी कि एवरी आफ्टर 4 इयर्स इसमें कैलेंडर में एक एक्स्ट्रा डे ऐड कर दिया जाता है। यहाँ पे देखिए थर्ड वाला पॉइंट, यहाँ पर देखिए ये जो थर्ड पॉइंट इसमें लिखा है कि one extra day is added in every fourth year, यानी हर चौथे साल में एक वन डे जो है एक्स्ट्रा इसमें ऐड कर दिया जाता है। अब ये वन डे एक्स्ट्रा जाएगा कहाँ पे, जो हमारी फरवरी होती है जो 28 डेज़ की होती है उसको जो है वहाँ पे एक दिन बढ़ा देंगे, और जिस ईयर बढ़ाएंगे उस उस ईयर ये जो फरवरी का मंथ जो होगा 29 फेब हो जाएगा। तो ये यहाँ पर उसको एडजस्ट कर दिया जाता है। अब इससे फ़र्क क्या पड़ेगा हमारा Earth पे, यहाँ पर जितने भी सीजन्स होते हैं, जितने भी ऋतुएं होती है, जो समर की हो चाहे विंटर हो, स्प्रिंग हो या फिर ऑटोमन हो, जितने भी गर्मी सर्दी बारिश की मौसम हो, सारे के सारे सीजन्स जो है ये Earth के सन के चारों ओर जो है रिवोल्यूशन के कारण ही होती है। और बहुत सारे विंड्स जो होते हैं ये भी जो है रिवोल्यूशन के कारण से चेंज होते हैं। अगर मैं कहूँ मानसून, जिससे हमारे इंडिया में जो बारिश होती है, ये मानसून कहीं ना कहीं इस इस रिवोल्यूशन से ही रिलेटेड है, इसी संबंधित है, इसी से ही जुड़ा हुआ है। और अब नेक्स्ट हम देखते हैं कि रोटेशन, रोटेशन क्या होता है। रोटेशन देखिए यहाँ पे जो Earth है, यहाँ पे जो Earth है ये अपने एक्सिस पे ही घूम रही है। और ये कैसे घूमती है, वेस्ट टू ईस्ट।
तो इसी को कहते हैं रोटेशन। यहाँ पे पॉइंट्स पढ़िए, rotation is the movement of the earth on its axis, यानी अपनी ही एक्सिस पे, अपनी धुरी पे ये जो घूम रही होती है इसे कहते हैं रोटेशन। इसको हिंदी में घूर्णन कहते हैं गाइस। इसमें कितना समय लगता है? ये, अ, 23 hours 56 minutes and 41 seconds लेती है अपने एक्सिस पे एक पूरा चक्कर लगाने के लिए। और इसी के अनुसार हमारे यहाँ पे जो दिन और रात होते हैं, डे एंड नाइट जो होते हैं, अ, ये इसी के अनुसार होते हैं। और यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे जो विंड्स होती है, हवाएं जो चलती है, दिन के टाइम में जो विंड्स जो है, हवाएं जो चलती है वो समुद्र से जो है सरफेस की ओर चलती है, और रात के टाइम पे सरफेस से समुद्र की ओर चलती है। तो ये विंड्स का भी जो डायरेक्शन जो है कहीं ना कहीं ये रोटेशन से ही प्रभावित होता है। उसके बाद में ओशंस में करंट्स जो होते हैं, करंट्स यानी जैसे धरती पर जो नदियाँ बहती है वैसे समुद्र में भी नदियाँ जैसे एक फ्लो रहता है पानी का, उसे कहते हैं करंट्स। और अब हम थोड़ा मून के बारे में देख लेते हैं। देखो मून के बारे में इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि मून भी कहीं ना कहीं ये भी जो है रिवोल्यूशन और रोटेशन करता है। तो ये मून ध्यान रखना है कि मून जो है रिवोल्यूशन करेगा किसका, अर्थ का भी करेगा एंड सन का भी करेगा। तो मून ध्यान रखना जो रिवॉल्व होता है दो चीज़ों के चारों ओर रिवॉल्व हो रहा है, एक तो हो रहा है अर्थ के यानी पृथ्वी के चारों ओर भी घूम रहा है और सूरज के चारों ओर भी घूम रहा है, और उसके अलावा ये अपनी एक्सिस पे रोटेट भी कर रहा होता है। तो यहाँ पे गाइज ये पॉइंट पढ़िए, मून जो है ये moves from west to east. Even जो है हम अगर बात कर रहे हैं कि जो अर्थ है ये भी वेस्ट टू ईस्ट ये मूव कर दी, यानी कि, अ, पश्चिम से पूर्व की दिशा की ओर, यानी ऐसे जो है ये, अ, ये रोटेट करते हैं। और मून को जो पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाने में जो समय लगता है वो लगता है twenty seven days seven hours and forty three minutes. और पृथ्वी के चारों ओर घूमने में भी ये लगभग पृथ्वी के जितना ही समय लेता है, इसलिए हम जो है पृथ्वी से सिर्फ जो है चंद्रमा का 59% सरफेस ही देख पाते हैं, बैक साइड का सरफेस हम देख, देख नहीं पाते हैं, क्योंकि जो है जितना समय जो है मून को लगता है पृथ्वी के चारों ओर घूमने में, उतना ही जो पृथ्वी भी घूम जाती है। तो यहाँ पे I hope आपको डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अब यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूँ, ये वेस्ट टू ईस्ट यानी एंटी क्लॉकवाइज घूम रहे हैं, ये जो घूम रहे हैं एंटी क्लॉकवाइज ऐसे घूम रहे होते हैं ऐसे, ठीक है। तो एंटी क्लॉकवाइज घूम रहे होते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको ले चलूँ एक सोलर सिस्टम जो हमने पहले पढ़ा है उसके बारे में भी हम थोड़ा डाउट्स जो क्लियर कर लेंगे। ये सोलर सिस्टम जो है यहाँ पर देखिए, ये जो, ये जो सोलर सिस्टम है इसमें ये जितने भी इंटरनल प्लैनेट्स हो या फिर एक्सटर्नल प्लैनेट्स हो, ये सभी अपनी एक्सिस पे घूमते हैं, इनका भी एक, अ, जो है रोटेशन होता है। तो यहाँ पे गाइस ध्यान रखना, जितने भी ये जो है ये बॉडीज़ है, ये जितने भी ये प्लैनेट्स है, इन सभी का डायरेक्शन एंटी क्लॉकवाइज है। सिर्फ हमें दो जो है प्लैनेट्स को छोड़ना पड़ेगा, दो ग्रह को छोड़ना पड़ेगा, जो कि है वीनस एंड यूरेनस, यानी फर्स्ट स्टार्टिंग से सेकंड एंड लास्ट साइड से सेकंड जो ये, अ, प्लैनेट्स है ये ईस्ट से वेस्ट घू-, घूमते हैं गाइस, यानी ये जो है इनका जो डायरेक्शन है ये क्लॉकवाइज है। तो अगर क्वेश्चन बन जाए कि which of the following rotates from east to west या वेस्ट टू ईस्ट, तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि एक तो वीनस और एक जो यूरेनस जो है ये क्लॉकवाइज घूमते हैं, यानी ईस्ट टू वेस्ट, और बाकी सारे वेस्ट टू ईस्ट घूमते हैं गाइज।
और अब हम थोड़ा आगे एक और डाउट क्लियर कर लेते हैं कि यहाँ पे देखिए अर्थ जो है, अर्थ सूरज के चारों ओर घूमती है तो ऐसे एकदम एकदम गोल डायरेक्शन में नहीं घूमती है, ये इलिप्टिकल ऑर्बिट बनाती है। इलिप्टिकल ऑर्बिट मतलब क्या होता है कि ये अंडाकार जो है आकृति बनाती है। अंडाकार आकृति में ध्यान रखना है कि अगर मैं कहूँ जैसे कि जो सन है, ये वाला सन है, इसके सबसे नज़दीक जब अर्थ होगी, जैसे यहाँ पे सन है, इसके नज़दीक जो सबसे जो अर्थ होगी, ये इसको बोलते हैं पेरीहेलन, जो कि 147 मिलियन किलोमीटर्स होता है। यह घटना अराउंड थर्ड Of जनवरी को घटती है। और उसके बाद में अगर हम बात करें कि जब अर्थ यानी कि जो पृथ्वी जो है, जो सूरज से सबसे दूर होती है, उसको बोलते हैं एपीहेलन। एपीहेलन गाइस ध्यान रखना, ये 152 मिलियन किलोमीटर्स जो है दूरी पर होती है। तो यहाँ यहाँ पे हम देख सकते हैं कि इनका जो है, जो शेप जो है, अर्थ का जो ऑर्बिट है, जो सूरज के चारों ओर घूम रही है, उसका ऑर्बिट है इलिप्टिकल ऑर्बिट है। तो यहाँ पे ध्यान रखिए कि अर्थ का अगर हम बात करें, अर्थ जो है पृथ्वी की अगर बात करें, इसका आकार कैसे है, तो ये है जियोइड। और अर्थ जो अगर सन के चारों ओर जो ऑर्बिट बनाती है, अर्थ सन के चारों ओर जो ऑर्बिट बनाती है, वो ऑर्बिट क्या होती है, एलिप्टिकल होती है गाइस। ये दो चीज़ें आपको ध्यान रखनी, elliptical orbit. So that's all for today. Thank you, thank you very much. If you like my videos, please like, share and subscribe.